हाई विर्वान वेलकाम बैक टू क्रियेटिव अम्मै संधिया मैं आपका संधिया हूँ आज और एक रेश्पी के साथ आपका सामने आ गए हूँ वो है इम्रती कितना सुन्दर लग रहे है न बहुत अच्छे लग रहे बहुत टेस्टी भी है जूसी जूसी क्रिस्पी करते हूँ वह आई से एक्स्पेरिमेंट करके आप खोना ही दिखाती हूँ मैं अच्छे से उनका बारे में पता करकी स्वीटशाप में जाकी उसके बारे में पूरा तरह से पता करकी मैं पहले सीक की शीखने की बाद ही आपको अप्लूड करती हूँ वीडियो करकी आपका तक पोंच देती हूँ अगर ये रेश्पी पसंद आई तभी जरूर लाइक कीजिए सब्सक्राइब करना मत बूलिए कोई भी डाउड है कुछ भी बोलना चाहते हो जरूर कॉमेंट कीजिए हम तुरंती रेपले दे देंगी अगर आपको कोई भी रेश्पी हमसे सीखना चाहते हो प्लीज कॉमेंट कीजिए हम जरूर आपको तुरंती अपलोड करते हो आपको कॉमेंट को तुरंती रेपलाई भी दे देंगी देखे कितना क्रिस्पी लग रहे है जूसी भी है बिन टाइम वेस्ट करकी हम वीडियो में चला जाती है देखे एक कप उड़त दान लिया था ये भीगा दिया फोर टू सिक्स होवा तक छे गंटा तक भीगो ये इसको इसको अभी मिक्सी जार में ट्रैंसफर कर रही हूँ अच्चा से पीस लेना है बिल्कुल कोई भी बीज नहीं होना चाहिए बहुत साफ्ट बनना चाहिए देखे एक बर एकदम साफ्ट है ऐसे होना चाहिए इवन रती के लिए ये परफेक्ट है कंसिस्टेंसी भी आद देख सकती हो अभी चेक भी कर सकती हो देखिए ऐसे एक बॉल से पानी ले लिए ऐसे तोड़ सा लेकिए ऐसे डाल दीए तुरंती ये उपर आना चाहिए उतना प्लफी आना चाहिए देखिए तुरंती उपर आ गया ना बहुत प्लफी है अभी देखिए दूसरा बॉल में ट्रैंसफर कर दीए अभी चास्नी के लिए तैयार कर देंगे पहले चास्नी बना दिये तो टंडी होगा चास्नी के लिए दो कप चीनी लिया था त्री अच्छ से अभल आना डीजिए क्लिए चास्नी अभल आ गया है इसको हम चेक करेंगे सिंग्ल द्रेट कि चास्नी होना चाहिए देखिए बहुत पतली चास नहीं होना चाहिए नए तो गड़ा बन जाएगा नए तो वो क्रिस्टलाइस बन जाएगा ठंडी होने का बाद उसमें अगर आप चाते हैं तो निम्बू भी डाल सकती हो अभी देखिए ये तंडी होने के लिए रख देंगे इसमें एक स्पुन चावल का आटा एक स्पुन कार्ण फ्लोर चुटकी बार रेड फुट कलर डाला था उसको अच्चे से मिला दीजिए तोड़ा ज़्यादा डालना है फुट कलर क्यूंकि इम्रती बहुत ज़्यादा रेड कलर होता है अगर आप चाते हो गर्में यह बना रही हो आपको कलर नहीं चाते करकी आप एवोर्ड भी कर सकती हो स्किप्ट करने में बहुत अच्छे भी होता है बच्चे के लिए इसमें तोड़ा साल्ट डाल दीजिए कोई भी स्वीर्स में तोड़ा साल्ट डालने में आच्छे स्वाद आएगा तोड़ा सा सोड़ा भी डाल दीजिए चुटकी बार सोड़ा डाल दीजिए नई तो वो ज़्यादा ओईल ले लेगा अच्चे से मिला दीजिए हमारा बैटर आप अब्जव कर सकते हो बहुत फ्लफी है देखे ये कॉंसिस्टेंसी जरूर होना चाहिए अगर आपका बैटर पतली होगे उसमें आउट तोड़ा सा कॉंट फ्लोर एड़ कर सकते हो अभी ये तैयर होगे अभी ओईल डाल देंगे गैस फ्लेम अन करकी ओईल को हीट होने दीजिए मीडियम फ्लेम पे जरूर हीट होना चाहिए अभी एक दूद कवर लिए उसमें हमारा बैटर बर की रबर बैंड से बंद कर दीजिए ये कॉर्णर में चोटी सी कट कर दीजिए चोटी सी कट होना चाहिए अगर ज्यादा हो गए तो हमारा इमरती बड़ी बड़ी आजाएगा देखे आईसे डाल दीजिए ये एक साइड फ्राई होने के बाद दूसरा साइड तर्न कर दीजिए अगर बड़ी होल कर दीए तो बड़ी बड़ी इमरती आजाएगा पहले चोटी करकी देख लिजिए उसकी बाद अगर बहुत चोटी आगए तो फिर कट कर दीजिए ज्यादा फ्राई होना चाहिए हमारा इमरती तोड़ा सा हार्ड होना चाहिए हम जबी भी टच करते है तब थोड़ा हार्ड होना चाहिए अभी देख लिये ऐसे पकड़ने के टाइम में थोड़ा सा हार्ड दिखना चाहिए बस तुरंती लुकवाम सिरफ में डाल दीजिए ज्यादा गरम नहीं होना चाहिए सिरफ इसे डाल डीजिए अगर पहली बर आप कर रहे हो पहले एक पॉलतिन में प्रैक्टिस कर दीजिए उसकी बाद ओयल में डाल दीजिए अगर पहली बर बनाने में तोड़ा सा परिशान लग गए तब ही आप जिलाबी जैसे सर्कृर कर दीजिए कोई परिशन नहीं हो देखे एक साइड होने के बाद एक साइड शिफ्ट करकी थोड़ा सा हाड आ गए तो निकाल की गरम गरम इम्रती अलकी गरम शिरप में डाल दीजिए चासनी में अईसे ही सबी डाल दीजिए मैं तो ये केक डाल रही हो आप चाते तो दो तीन डाल सकती हो मेरे छोटी कड़े है इसलिए मैं ये केकी डाल रही हो थोड़ा फ्लैट कड़े ले सकती हो तबी आच्छे से हमारे इमरती तोड़ा जादा जादा डाल सकती है दो, तीन, चार, पांच तक डाल सकती है ऐसे सिंपल रेश्पिस आप घर में ही आच्छे से ट्राइ कर दीजिए बच्चे को खिला दीजिए ये चोटी सी रेसिपी के लिए बाहर जाने के कोई जरुरत नहीं है अच्छा लगते हैं अगर ये वीडियो आपको पसंद आई प्लीज लाइक कीजिए लाइक करना प्लीज मत बूलिए सब्सक्राइब कर दीजिए अगर कुछ भी डाउट है कुछ भी बोलना चाहते हो कॉमेंट में जरूर कॉमेंट कर दीजिए जो भी रेसिपी हमसे आप सीखना चाहते हैं कॉमेंट में कर दीजिए हम तुरंती आपको रिपले दूंगी तैंक यू फर वाच्छिंग आपको सपोर्ट हमको बहुत जरूरत है प्लीज सपोर्ट कर दीजिए हमको सब्सक्राइब करकी आप देख सकती हो हमारा इमरती कितना अच्छे से बन की तयार की आगे बहुत जूसी जूसी है बहुत क्रिस्पी भी है बहुत अच्छे लगता है आपको गर में जरूर ट्राइ किजिए ये रिस्पी बहुत अच्छे लगता है